योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां संजीवयत्यखिलशक्तिधरस्वधाम्ना अन्यांश्च हस्तचरणश्रवणत्वगादीन् प्राणान् नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम। प्रिय शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आपका पुनः स्वागत अभिनंदन। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से। मैं आपके मध्य उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम अंतर्गत बाईसवें पाठ जो भाग दो है उसका मनुमत्स्य कथा। बाईसवें पाठ में दो पाठ हैं, पर्जन्य सूक्त और मनुमत्स्य कथा। तो मनुमत्स्य कथा के रूप में हम अध्ययन करने के लिए आपके मध्य उपस्थित हैं। शुक्ल यजुर्वेदे एकमेव ब्राह्मणं विद्यते, तस्य नाम शतपथ ब्राह्मणमिति। शुक्ल यजुर्वेद में एक ही ब्राह्मण उपलब्ध होता है, उसका नाम शतपथ ब्राह्मण है। आप जानते हैं, वेदों के विषय में कहा जाता है मंत्र ब्राह्मणयोर वेद नामधेयम, अर्थात वेदों के दो पक्ष हैं, मंत्र पक्ष और ब्राह्मण पक्ष। दोनों के संयुक्त स्वरूप को वेद कहा जाता। मंत्र पक्ष में ऋग, यजुस्साम, अथर्व ये चार संहिताओं का क्रम आता है और ब्राह्मण पक्ष में ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद ये वर्णित हैं। ब्राह्मण प्रत्येक वेद से संबंधित पृथक पृथक हैं, जिसमें शुक्ल यजुर्वेद जो यजुर्वेद का भाग है, यजुर्वेद दो भागों में है, शुक्ल और कृष्ण के रूप में। तो शुक्ल यजुर्वेद से संबंधित ब्राह्मण शतपथ ब्राह्मण है। शुक्ल यजुर्वेद की दो शाखाएं वर्तमान में उपलब्ध होती हैं, काण्व और माध्यन्दिन शाखा, और दोनों ही शाखाओं से संबद्ध ब्राह्मण की संज्ञा शतपथ ब्राह्मण है। एतत् ब्राह्मण साहित्ये बृहत्तमम् अस्ति। शुक्ल यजुर्वेदस्य शाखाद्वयम् आद्या काण्व शाखा, अपरा च माध्यन्दिनी शाखा। यह जैसा कि आप हमने बताया, शुक्ल यजुर्वेद की उपलब्ध दो शाखाएं, प्रथम काण्व शाखा, द्वितीय माध्यन्दिनी शाखा, और दोनों से ही संबद्ध यह शतपथ ब्राह्मण है। यह स्वरूप में सभी ब्राह्मण ग्रंथों में अत्यंत बृहत्तम है। द्वयोः शाखयोः एव ब्राह्मणं शतपथमिति। तत्र माध्यन्दिन शतपथ ब्राह्मणे चतुर्दश काण्डानि शतम अध्यायाश्च सन्ति। दोनों शाखाओं से संबंधित ब्राह्मण की संज्ञा शतपथ ब्राह्मण ही है, किंतु विषय वस्तु के दृष्टि से दोनों में भेद है। माध्यन्दिन शतपथ ब्राह्मण में चौदह कांड हैं और शत अध्याय हैं। इसी के सापेक्ष काण्व शतपथ ब्राह्मण में सत्रह कांड हैं और सौ से अधिक अध्याय हैं।
उभयोः शाखयोः माध्यन्दिन शाखा सुप्रसिद्धा। दोनों ही शाखाओं में माध्यन्दिन शाखा की प्रसिद्धि उत्तर भारत में बहुशः अधिक है। अस्यामेव शाखायां प्रथमकाण्डस्य अष्टमाध्याये मनुमत्स्य कथा इति आख्यायिका उपलब्धा भवति। इसी शाखा से संबंधित शतपथ ब्राह्मण के प्रथम कांड के आठवें अध्याय में मनुमत्स्य कथा यह संवाद के रूप में मिलता है। यह कथानक के रूप में उपलब्ध होता है। अस्याम आख्यायिकायां मनुमत्स्ययोः रमणीया कथा विद्यते, सैव अस्मिन् पाठे प्रस्तूयते। इस आख्यायिका में, इस संवाद क्रम में मनु और मत्स्य मत्स्य मछली को कहते हैं, मनु और मत्स्य के बीच अत्यंत रमणीय परिसंवाद का उल्लेख आता है। वही रमणीय कथा इस पाठ का पाठ्य है। प्रथम क्रम इस प्रकार है। मनवेह वै प्रातः अवनेयम उदकम उदकम आजह्रुः इदं पणिभ्याम अवनेजनाय आहन्ति एवं तज्ञस्वनेमि जना जानस्य मत्स्यः पाणी आपेदे। यह प्रथम ब्राह्मण है शतपथ ब्राह्मण के प्रथम कांड के आठवें अध्याय के अंतर्गत। इसमें कहा जाता कि प्रातः महर्षि मनु के समीप हस्त प्रक्षालन के लिए उनके भृत्यों के द्वारा, उनके सेवकों के द्वारा जल लाया जाता है। जब उस जल के द्वारा मनु अपने हस्तादि प्रक्षालित कर रहे होते हैं, तब एक मत्स्य उनके हाथ में जल के साथ आता है। छोटी मछली जल के साथ उनके हाथ में आती है। पुनः मछली से मनु का परिसंवाद प्रारंभ होता है। स ही अस्मै वाचम उवाद, बिभ्रिहि मा पारयिष्यामि त्वा इति कस्मान्मा पारयिष्यति, औघ इमाः सर्वाः प्रजाः निव्रोढा ततस्त्वा पारयिष्यामि पारयितास्मीति कथन्ते भृतिः इति। ऐसा परिसंवाद दोनों के मध्य होता है। यह संवाद क्रम के द्वितीय ब्राह्मण के रूप में है। इसमें कहा गया, समत्स्यः तम उवाच। मनु के हाथ में आई हुई मछली आचार्य मनु से, महर्षि मनु से बोलती है कि हे मनु, त्वं माम पालय, आप मुझे पालन करें, मेरी रक्षा करें। अहम तव रक्षणं करिष्यामि, आप मेरी रक्षा करेंगे तो निश्चित ही प्रतिक्रम में मैं भी आपकी रक्षा करूंगी। मछली बहुत छोटी थी। आचार्य मनु ने विचार किया कि ये छोटी सी मछली मेरी कैसे रक्षा कर सकती है। तदा मनु अवोचत, ऐसा ही विचार करके मनु मछली के प्रति बोलते हैं, त्वं कस्मात् मम रक्षणं करिष्यसि, तुम मेरी रक्षा किससे करोगी, मुझे किससे भय है, तुम कैसे मेरी रक्षा कर सकती हो। फिर तदा मत्स्यः अब्रवीत, पुनः मछली बोलती है मनु से कि विशाल जलसमूह में, विशाल जल प्रवाह के समय समस्त प्राणिमंडल अन्ते वक्ष्यामि तस्मात् त्वाम अहम रक्षयिष्यामि। जब विशाल जल प्रवाह के समय यह समस्त प्राणिमंडल जल में विलीन हो जाएगा तो मैं उस समय आपकी रक्षा करूंगी, ऐसी मछली इसमें कहती है। पुनः अग्रिम ब्राह्मण उपलब्ध होता है संवाद के रूप में। सहोवाच यावद् वै क्षुल्लका भवामो बह्वी वै नस्तावन्नाराष्ट्रा भवत्युत मत्स्य एव मत्स्यं गिलति। कुंभ्यां माग्रे बिभरासि स यदा ताम अतिवर्धा अथ कर्षूं खात्वा तस्यां मा बिभरासि। स यदाह ताम अतिर्वर्धा अथ मां समुद्रम अभ्यवरासि तर्हि वा अतिनाष्ट्रो भवितास्मि इति। ऐसा पुनः मछली का कर्तव्य, मछली की चर्चा ब्राह्मण के रूप में उपलब्ध होती है। वह संवाद के क्रम में मछली पुनः बोलती है, सह मत्स्यः उक्तवान। वह मछली पुनः संवाद के क्रम में बोला महर्षि मनु से, यावत् वयं क्षुद्राः स्थास्यामः, कि जब तक हम लोग छोटे रहते हैं, तावत् अस्माकं महाभाग्यम, तब तक ही हम लोगों का अत्यंत दुर्भाग्य है। जितने हम लोग छोटे हैं, छोटी अवस्थाओं में हम लोगों का दुर्भाग्य है। क्यों? क्योंकि महांतः मत्स्याः अस्मान् खादिष्यन्ति, जो बड़ी मछलियां होती हैं वे हम जैसे छोटी मछलियों को खा लेते हैं। तस्मात् पूर्वमेव माम कुंभ मध्ये स्थापय, इसलिए मैं आपसे विनती करती हूँ कि बड़ी मछलियों के द्वारा खाए जाने के पहले ही मेरी रक्षा करें, एक कुंभ में, एक कलश में मुझे रख दें, मैं वहीं रहूंगी। यदा तस्य अतिक्रमणं करिष्यामि तदा गर्त मध्ये मां रक्षय, जब मैं और बड़ी हो जाऊंगी, कुंभ में नहीं रह सकूंगी, तब मुझे वहाँ से निकाल करके किसी गर्त में, एक गर्त करके पुष्करिणी, तालाब इत्यादि बना करके उसमें मुझे रखिए। यदा तस्यापि अतिक्रमणं करिष्यामि, जब उस तालाब को भी मैं अतिक्रमण करूंगी, अर्थात जब मैं और बड़ी हो जाऊंगी तो मुझे समुद्र में ले जाइए। तदैव अहम विनाशस्य अतिक्रमणं करिष्यामि, इसीलिए मैं समुद्र में रह करके ही मैं आपके विनाश की रक्षा करूंगी और उस समय मुझे कोई मारेगा नहीं, मैं स्वयं आकार में बृहत हो जाऊंगी। ऐसी चर्चा मछली पुनः संवाद के रूप में मनु को कहती है। अग्रिम संवाद के क्रम में ब्राह्मण इस प्रकार है। शश्वद्ध झष आसः सहि ज्येष्ठं वर्धते अथे तिथिं समां तदौघः अतिक्रमणाम् आगंता तन्मानौ तन्मां नावम् उपकल्प्य औपासासौ स औघः उत्थिते नावम् आपाद्य असै ततस्तन्वा पारयिता पारयितास्मीति। यह परिसंवाद के क्रम में चतुर्थ ब्राह्मण मनुमत्स्य कथा के मध्य उपलब्ध होता है।
इसमें संवाद करते हुए मछली पुनः कहती है, स मत्स्यः शीघ्रमेव महान मत्स्य संजातः। वह उसी क्रम में राजा ने जैसा मछली बताया था राजा को, राजा उसी प्रकार मछली का संवर्धन, संरक्षण करते रहे। पहले कलश में रखे, कलश के बाद फिर तालाब में रखे, तालाब के बाद उसको और बड़े होने पर समुद्र में प्रवाहित किए और इसी प्रकार वह मछली दिनानुदिन बड़ी हो गई और बड़ी मछली के रूप में हो गई। स मत्स्येषु बृहत्तमः अभवत्, सभी मछलियों में वह अत्यंत बड़ी हो गई। ततः स उक्तवान, उसके बाद वह मछली ने बोला राजा के प्रति, यस्मिन् वत्सरे प्लावनम आगमिष्यति तदा नौकां निर्मीय प्रतीक्षां करिष्यसि। जिस समय समुद्र में तूफान इत्यादि आएगा, समुद्र में बाढ़ आएगा, समुद्र में बाढ़ तो नहीं आता, तूफान से उसकी लहरें तीव्र होती हैं, ऐसी अवस्था में तुम एक बड़ी नौका बना करके मेरी प्रतीक्षा करना। प्लावने सति नौकायाम संवक्षसि तदा अहम त्वाम रक्षयिष्यामि। जब समुद्र अपने वेग से संपूर्ण जगत को जलमय करेगा, उस समय आप नौका में बैठ जाना, मैं नौका के माध्यम से आपकी रक्षा करूंगी। धन्यवाद।